परस्वाडा के अंतरगत आने वाले ग्राम जीरिया में हर सुल्लास के साथ मनाया गया नवरातरी का पर्व ग्राम के सभी स्रधालू गनों के द्वारा मा दुर्गा की नव दिन नव रात मा के भक्ती में लीन होकर पूजा अर्चना की और अपने परिवार जनों के लिए सुक सान्ती और समरद्धी की मनोकामना पुर्ण होने का आसिरवाद लिया जिसके बाद दशरा नौमी के दिन पंटिची के द्वारा हवन का कारेक्रम एवं नगर भोच का भी कारेक्रम किया गया जिसमें समस्त ग्राम के स्रधालू भक्तों के द्वारा अपार सहियो प्रदान किया गया जिसके ततपस्चात असत्य पर सत्य की जीत का प्रतिक विजिया दश्मिक का पर्व सनिवार को ग्रामीनों के द्वारा हर्स उल्लास और स्रधा के साथ मनाया गया यह कारक्रम प्रतिवर्स अनुसार इस वर्स भी रावन दहन का आयोजन किया गया सनिवार को दशरा के अउसर पर ग्राम के दुर्गा उस्व समीति द्वारा रावन का पुतला बनाया गया जिसका परमपरागत तरीके से रावन दहन किया गया इससे पहले नगर में जाकी निकाली गई जिसमें भगवान राम, लक्ष्मन और सीता हनुमान रत पर विराजमान होकर निकले दुर्गा पंडाल से आरंब होकर नगर के प्रमुख मार्गों से होते हुए दशरा मैदान इस्तित योजना इस्तल पर पहुची जाकी में लोग डीजे पर थिरकते हुए तथा जैकारे लगाते हुए चल रहे थे इस दवरान नागरिको और समाज सेवियो द्वारा जगा जगा पुस्प वर्षा कर राम जाकी का जोड़दार स्वागत किया गया आयजन इस्थल पर राम लक्ष्मन और माता सीता बने कलाकारों की आरती उतार कर एवं पुस्प मालाये पहना कर उनका स्वागत किया गया राम रावन युद्ध का मंच किया गया इसके पश्चात राम ने अग्निबान चला कर रावन के पुतले का दहन किया बतादे की परंपरागत अनुशार वर्सों में रावन दहन कारेक्रम का आयजन किया जाता है जहां बड़ी संख्या में लोग रावन दहन देखने के लिए पहुचते हैं जिसमें ग्राम पंच्या जीरिया की आयजक समीती का भी महतोपुर्ण योगदान रहा जिसके बाद आज दिन रविवार को मा दुर्गा का जलविहार करने के लिए ग्राम के ही तालाब में मातारानी का जैकारे के साथ विशर्जन किया गया साथी इस कारेक्रम को सफल बनाने के लिए समस्त ग्रामीनो का भी योगदान रहा MPCJ24 News Express के लिए बालाखट परसवाडा से उमेज बिसेन की रिपर्ट